Good morning dear students, आज अपने The Hindu editorial की वोकेबलरी करेंगे। जो आपका editorial है वो है calibrated balance on India and non alignment. तो स्टार्ट करते हैं इसकी वोकेब को। तो फर्स्ट वोकेब जो आपके सामने आती है वो आती है कंटेंशन। तो जल्दी जल्दी मुझे इसका मीनिंग आंसर करो लाइव चैट के अंदर कि what is the meaning of contention. जल्दी जल्दी से मुझे इसका मीनिंग बताओ, what is the meaning of contention. अब चलते हैं इसके कंप्लीट एनालिसिस पे। तो कंप्लीट एनालिसिस में यहाँ पे बात करें तो मीनिंग जो निकल कर आता है कंटेंशन का वो है आपका विवाद, तकरार, तर्क, विरोध। ये हिंदी के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तर्क जो होता है मतलब किसी का ओपिनियन वगैरह की फॉर्म में अगर बात करें अपने, मतलब क्लेम की फॉर्म में, किसी का विरोध करते हुए जो क्लेम है उसकी फॉर्म में ये बात कर रहा है। तर्क, तर्क जो हो गया आपका, तर्क वगैरह जो देते हैं मतलब किसी पर्सन का ओपिनियन हुआ, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होते हैं। लेकिन कंटेंशंस की वे में क्या होता है, जो होता है वो कॉन्फ्लिक्ट की वे में जो आपका होता है ओपिनियन वो होता है, ठीक है। तो क्या हो गया, विवाद हो गया, तकरार, तर्क, विरोध, ये आपके क्या हो गया, इसके मीनिंग हो गया, ठीक है। उसके बाद मीनिंग की यहाँ पे बात करें इंग्लिश में, a point asserted as part of an argument. एक पॉइंट जो कि क्या असर्टेड का मतलब एक पॉइंट पे जिस पे दावा किया गया, दृढ़ कथन बोलते हैं। असर, असर्शन का मतलब दृढ़ कथन होता है, असर्ट करना मतलब दावा करना, दृढ़ वे में बोलना, ठीक है। A point asserted as part of an argument, एक आर्ग्यूमेंट, बहस, विवाद की फॉर्म में एक पॉइंट को क्या करना, एक पॉइंट का दावा करना, एक पॉइंट वहां पे देना, बिल्कुल सही है। सिनोनिम्स की बात करें तो आर्ग्यूमेंट हो जाएगा, बिल्कुल सही है, बहसबाजी वगैरह। क्लेम दावा इसका सिनोनिम हो ही जाएगा, लेकिन कौन सी वे में, कॉन्फ्लिक्ट की वे में दावा, ठीक है। एंटोनिम्स की बात करें तो एग्रीमेंट हो जाएगा, बिल्कुल सही है। एक तो क्या आप एग्री सहमति दिखा रहे हो और एक आप क्या अगर विवाद कर रहे हो तो बिल्कुल अपोजिट है, कोई दिक्कत नहीं। हारमोनी किसी के साथ सामंजस्य में, किसी से सहमत होना, सामंजस्य में होना, हारमोनी आपका एंटोनिम यहाँ पे हो जाएगा, क्लियर है। यूजेस यहाँ पे देखें तो nothing happens where contention and cross purpose exist. मतलब क्या हुआ कि कुछ नहीं होता जहाँ पे आपका क्या होता है कंटेंशन, विवाद और जो क्रॉस पर्पज, क्रॉस पर्पज का मतलब क्या करें अपने बात है, क्रॉस पर्पज का मतलब इरादा, किसी का अपोजिट इरादा, मतलब दो लोगों का एक दूसरे के अलग, एक दूसरे से अपोजिट डिफरेंट जो पर्पज होता है उसको बताता है। जहाँ पे क्या होता है ये दोनों चीज़ें एग्जिस्ट करती है वहाँ पे कुछ भी नहीं होता, मतलब वहाँ पे आप कुछ नहीं कर सकते जहाँ पे ये चीज़ें आपकी क्या हो जाए, एग्जिस्ट हो जाए। मतलब किसी भी वे में अगर आप कोई काम कर रहे हो उस काम में क्या हो जाए, अगर कंटेंशन आ जाए, दो पर्सन या दो से ज़्यादा पर्सन मिलकर कोई काम कर रहे हैं, उनमें कंटेंशन आ जाए या फिर क्रॉस पर्पज आ जाए तो वो काम कभी भी नहीं होगा। ये बात इसने यहाँ पे बोली है। editorial में चलें तो आपका था mister Jaishankar's contention was that, मतलब मिस्टर जयशंकर का जो कंटेंशन था वॉज that, ये था कि दावा ये था कि कोई दावा वगैरह था उनका, तो उसको अगर आपको कंप्लीट यहाँ पे सेंटेंस को देखना है तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, आपको editorial को गो थ्रू करना पड़ेगा।
अब यहाँ पे चलते हैं अपने पिक्चर एनालिसिस पे। तो यहाँ पे पिक्चर निकल के आती है जो आपको दिखाई दे रही है, क्या टू पर्सन एक लॉक है उनके हाथ में और दोनों क्या कर रहे हैं, लॉक को क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं। मतलब दोनों में क्या है, विवाद बना हुआ है, उस लॉक के लिए तकरार बनी हुई है, समझ रहे हैं चीज़। या फिर ऐसे ही बोल सकते हो दोनों क्लेम कर रहे हैं, वो बोल रहा है लॉक मेरा है और वो बंदा बोल रहा है, दूसरा पर्सन बोल रहा है कि ये लॉक मेरा है। इस तरीके से दोनों में क्या है, कंटेंशन बना हुआ है। इस तरीके से आपका कंटेंशन यूज होता है। घर पे कैसे यूज़ करोगे आप, कोई भी चीज़ के लिए कंटेंशन आपका हो जाता है। जैसे मान लीजिए विवाद की फॉर्म में अगर कोई चीज़ है, मान लीजिए घर पे कोई चीज़ है या फिर मिठाई वगैरह कुछ भी आती है, जैसे बहन भाइयों में जो चलता ही है हमेशा, ठीक है, किसी भी वे में अपने बात करें तो उसमें बोलते हैं ना कि ये मेरा है, ये मेरा, इस तरीके से। या फिर कोई भी चीज़ हो उसके लिए भी आप लोगों के बीच में ऐसे छोटे मोटे विवाद होते ही रहते हैं अपने बीच में। तो क्या होता है कि ये चीज़ मेरी है, वो दूसरा दावा करता है कि मेरी है, तो वो जो दावा आप अपोज की फॉर्म में कर रहे हो, एक दूसरे का अपोज करते हुए जो दावा कर रहे हो, वो क्या होता है आपका कंटेंशन होता है। क्लियर है? इस तरीके से आपके याद हो जाए कि कंटेंशन क्यों कर रहे हो आप लोग। इस तरीके से कोई भी अगर ऐसे बच-, छोटे बच्चे आपस में लड़ रहे हो किसी चीज़ के लिए, तो आप बोल देना कि ये कंटेंशन क्यों कर रहे हो। इस तरीके से याद आपके हो जाएगी, आप इसको यूज़ करोगे तो। समझ में आ रही है चीज़। आगे अपने नेक्स्ट वोकेब पे चलते हैं अब। तो नेक्स्ट वोकेब की अपने बात करें तो नेक्स्ट वोकेब जो आपकी आती है वो आती है disentangle. What is the meaning of disentangle? What is the meaning of disentangle? जल्दी जल्दी मुझे इसका मीनिंग बताओ, what is the meaning of disentangle. अब चलते हैं इसकी कंप्लीट एनालिसिस पे। तो यहाँ पे जो इसका मीनिंग आता है वो आता है अलग करना, सुलझाना। सुलझाना भी बिल्कुल सही है, कोई चीज़ उलझी हुई है उसको सुलझाना, छुड़ाना, खोल देना। अलग करना, सुलझाना, छुड़ाना, खोल देना, बहुत सारे इसके मीनिंग है, ठीक है। सेम से वर्किंग जा रही है इनकी सेंस की फॉर्म में अगर अपने बात करें तो। मीनिंग इंग्लिश में देखें, फ्री फ्रॉम इन्वॉल्वमेंट और एंटेंगलमेंट। फ्री होना किससे, इन्वॉल्वमेंट। इन्वॉल्वमेंट का मतलब क्या होता है, जुड़ाव, किसी से जुड़ाव होना, ठीक है। या एंटेंगलमेंट, एंटेंगलमेंट की अपनी बात करें तो इसका मतलब लगाव होना किसी से, ठीक है। तो उससे फ्री कर देना, मतलब लगाव वगैरह जुड़े हुए से मतलब अलग कर देना, बिल्कुल सही है इसका मीनिंग। सिनोनिम्स देखिए, अनरावल। अनरावल का मीनिंग होता है आपका, अनरावल का मीनिंग होता है सुलझाना, रावल का मतलब उलझाना, अनरावल का मतलब सुलझाना। अनटेंगल बिल्कुल सही है, अनटेंगल का मतलब भी क्या होता है आपका, सुलझाना, अलग करना। एंटोनिम देखें, कनेक्ट, एक तो आप अलग कर रहे हो, एक आप जोड़ रहे हो। कनेक्ट का मतलब जोड़ना, अटैच का मतलब भी जोड़ना, तो ये आपके एंटोनिम हो जाएंगे। यूजेस यहाँ पे देखें, they are looking at ways, वो क्या कर रहे हैं, लुक कर रहे हैं, देख रहे हैं, एट वेज मतलब जो रास्ते तरीके हैं उन पे वो ध्यान दे रहे हैं। टू क्या करने का पर्पज क्या उनका, disentangle him from this major policy decision. क्या करने के लिए, उसे डिसएंटेंगल करने के लिए, अलग करने के लिए, ये जो मेजर पॉलिसी नीतिगत जो निर्णय आया है उस निर्णय से डिसएंटेंगल अलग करने के लिए, उससे दूर करने के लिए, मतलब जो उसने डिसीजन लिया है उस डिसीजन से उसको वापस से बैक लाने के लिए कि ये डिसीजन मत लो आप, इस तरीके से यहाँ पे ये बात कर रहा है, ठीक है। editorial में बात करें, वाइल जबकि it would no longer remain disentangled from, कि ये डिसएंटेंगल नहीं रहेगा किसी चीज़ से, ये बात आपकी editorial में हुई थी, तो इसके लिए आपको कंप्लीट सेंटेंस के लिए editorial को गो थ्रू करना पड़ेगा। देखते हैं यहाँ पे पिक्चर एनालिसिस में क्या आता है। पिक्चर एनालिसिस में आपको कोई पर्सन दिखाई दे रहा होगा और ये जो चीज़ है वो क्या है, उलझी हुई चीज़ें दिखाई दे रही होगी, ठीक है। और ये क्या कर रहा है, खींचते हुए इसको क्या कर रहा है, सुलझा रहा है। मतलब जो आप एक टाइप से थ्रेड की बात कर सकते हो, कोई धागा वगैरह है ये, ठीक है, उस धागे को क्या कर रहा है, सुलझा रहा है। तो ये तो आप डिसेंटेंगल तो यूज़ कर ही सकते हो, बिल्कुल ईजी वे में, नॉर्मल प्रैक्टिकल वे में यूज़ कर सकते हो। ये तो आपके साथ होता है। ये जो आपके ईयरफोन होते हैं ना, उन पे ये डायरेक्ट ही अप्लाई होता है कि ईयरफोन को देखो, एक चीज़ अपने को आ, कभी समझ नहीं है, एक चीज़ आप लोगों ने नोटिस की, कभी भी आप ईयरफोन को एक बार क्या करना, साथ मिक्स करके छोड़ देना, या हाथ में मुट्ठी में लेकर उसको क्या कर देना, एक बार मिक्स कर लेना। तो पता नहीं क्या रीज़न होता है कि ईयरफोन क्या होते हैं आपके आपस में उलझ जाते हैं, जो दोनों पीसेज होते हैं ना वो आपस में उलझ जाते हैं, होता ही नहीं होता। तो वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हो कि ईयरफोन को मैं क्या कर रहा हूँ, डिसएंटेंगल कर रहा हूँ, ये एंटेंगल्ड हो गए, ये जो ईयरफोन है वो क्या हो गए, एंटेंगल्ड हो गए, अब मैं इनको डिसएंटेंगल करूँगा। इस तरीके से आप यूज़ कर लेना। और ये चीज़ ऐसे भी होती है, जैसे मोहल्ले में बात करें तो दो लोग भी उलझ जाते हैं, होता ही नहीं होता, आपस में लड़ने लग जाते हैं। कई बार क्या हो जाता है, हाथापाई हो जाती है, तो क्या हो जाते हैं, कई बार अकड़ जाते हैं वहाँ पे, मतलब एक दूसरे को पकड़ के, ना तो वो मार पाता है ना वो मार पाता है, इस तरीके से होता ही नहीं होता। तो वो भी क्या है, तो क्या करना होता है उस टाइम पे अपने बोलो कि जल्दी चलो उनको डिसेंटेंगल करो, इससे पहले कि बात ज़्यादा बढ़े उससे पहले इनको डिसेंटेंगल करो। और एंटेंगल तो आप घर पे ही हो जाते हो, समझ आए, घर पे भी अपने क्या हो जाते हैं, एंटेंगल्ड हो जाते हैं। तो आप बोलो कि एंटेंगल्ड हो गए, एंटेंगल्ड हो गए, कोई आओ जल्दी से डिसेंटेंगल करो नहीं तो मेरी पिटाई होने वाली है, ठीक है। इस तरीके से आप इनको यूज़ कर सकते हो, आपके याद हो जाएगा। क्लियर है। अब चलते हैं नेक्स्ट वोकेब पे। तो नेक्स्ट वोकेब जो आपकी आती है वो आती है speculation. What is the meaning of speculation? जल्दी जल्दी मुझे इसका मीनिंग बताओ, what is the meaning of speculation. तो अब चलते हैं इसके कंप्लीट एनालिसिस पे। तो कंप्लीट एनालिसिस में बात करें तो यहाँ जो इसका मीनिंग आता है वो क्या आता है, अनुमान। बिल्कुल सही, अनुमान लगाना। सट्टेबाजी, जो सट्टेबाजी होती है वो भी अनुमान। देखो सट्टा होता है, सट्टा खेलते हैं ना, गलत चीज़ है। सट्टा क्या है, एक बहुत ज़्यादा गलत चीज़ है, ठीक है। तो जो सट्टा होता है वो सट्टा रियल में उसका मीनिंग क्या होता है सट्टे का, सट्टे का रियल मीनिंग क्या होता है, रियल मीनिंग उसका होता है अनुमान लगाना। एक टाइप से अपने को नहीं पता है ना क्या आएगा, क्या मतलब सट्टे के अंदर क्या चीज़ आएगी वो अपने को नहीं पता होता। एक टाइप से वो क्या होता है, अनुमान लगाया जाता है। एक होता है सट्टेबाजी। अब यहाँ से अपने बात करें तो ये हिंदी के मीनिंग है, सिमिलर वर्ड्स की अगर अपने बात करें तो ये यहाँ पे सिमिलर वर्ड आएगा। एक होता है आपका सट्टेबाजी और एक होती है सुट्टेबाजी। तो ये सट्टेबाजी सुट्टेबाजी दोनों के दोनों क्या है, गलत चीज़ है, ये अपने को नहीं करनी चाहिए। अपने एजुकेटेड लोग हैं, समझ में आई चीज़, सेंसिबल लोग हैं, तो अपने को ये दोनों ही नॉनसेंस काम नहीं करने चाहिए। सट्टेबाजी भी नॉनसेंस है और सुट्टेबाजी भी नॉनसेंस है। सुट्टेबाजी आपको पता ही है, ठीक है। तो उस तरीके से सट्टेबाजी आपके अगर हिंदी में आ जाए तो आरआरबी हिंदी में काम आएगा। अटकलबाजी, अटकलबाजी में अटकलें खेलना, मतलब एक टाइप से आप बोल सकते हो किस तरीके से अपने कूटनीति की फॉर्म में बोल सकते हो। अटकलबाजी गवर्नमेंट करती है ना अटकलबाजी, उस फॉर्म में आप इसको बोल सकते हो। मनन करना, बिल्कुल स्पेकुलेशन का मनन का मतलब मनन, मन में मनन करना, मन में सोचना, किसी चिंतन करना, किसी चीज़ को सोचना, विचार करना, ये सारे इसके मीनिंग हो जाएंगे। क्लियर आप लोगों के मीनिंग यहाँ पे देखें, हिंदी में भी काम आएगा आपके आरआरबी के अंदर जो हिंदी मीनिंग है वो, ठीक है, इनको याद रखना है आपको कि कैसे लिखा जाता है। सट्टेबाजी में टै के पैर में टै होता है, ठीक है, टै के पैर में क्या होता है, टै होता है, इस तरीके से लिखे जाते हैं। और बाजी होती है तो जय पे यहाँ पे स्ट्रेस दी, पॉइंट लगा हुआ है ना, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको पॉइंट, अटकलबाजी और इन दोनों में, तो ये क्या होती है, स्ट्रेस दी जाती है, ये भी आपकी एरर हो जाती है अगर ये ना आए तो, ये पॉइंट ना आए। अब इसलिए बोलता हूँ कि हिंदी थोड़ी क्या होती है, टफ होती है, समझ में आ रही है ना आप लोगों के। तो ये जय के नीचे जो पॉइंट लगा हुआ है ना, ठीक है, उस वो भी आपका होना चाहिए, समझ में आई चीज़। ये जो पॉइंट लगा हुआ है टिमकी, ठीक है, जो ये टिमकी यानी पॉइंट जो बिंदु लगा हुआ है ना, तो वो वाला भी आपका वहाँ पे होना चाहिए, नहीं तो एरर होती है, ठीक है, इसकी जो शब्दावली है उसके अंदर। आगे अपने मीनिंग, इंग्लिश में मीनिंग को देखें तो an opinion based on incomplete evidence, एक ओपिनियन किसी का, किसी का विचार, किसी का मत, किस पे बेस्ड हो, इनकम्प्लीट एविडेंस, मतलब सबूत वहाँ पे ना हो, प्रमाण ना हो, इनकम्प्लीट अधूरे प्रमाण के तौर पे कोई ओपिनियन दे दे। सिनोनिम्स ओपिनियन फिर हो ही जाएगा यहाँ पे, ठीक है, किसी का जो आपका अपने बोल सकते हैं मत वगैरह, किसी का विचार क्या है। गैस करना, अनुमान बिल्कुल सही है। एंटोनिम देखें रियलिटी, एक तो आप स्पेकुलेट कर रहे हो किसी चीज़ को, मतलब क्या कर रहे हो आप, अनुमान लगा रहे हो, एक रियलिटी है वो रियल है, हंड्रेड परसेंट फिक्स है, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एंटोनिम हो जाएगा। ट्रुथ सच्चाई, बिल्कुल एक सच्चाई है, एक अनुमान लगाया जाएगा, सच्चाई है, इसका मतलब एंटोनिम के फॉर्म में आ जाएगा। यूजेज यहाँ पे देखें, देयर इज नाउ स्पेकुलेशन, अब स्पेकुलेशन है, अनुमान लगाई जा रही है, मतलब लोगों के द्वारा अटकलबाजी हो रही है, दैट की the relic may be here in America, इसका मतलब क्या, रैलिक, रैलिक का मतलब क्या होता है, अवशेष, अवशेष क्या हो सकता है आपका यहाँ अमेरिका में हो सकता है, ऐसे अनुमान लगाए जा रहे हैं, फिक्स नहीं है, रियलिटी नहीं है। editorial में बात करें, as a timely reminder amid speculation that, जो स्पेकुलेशन वगैरह जो बने उसके मध्य में, स्पेकुलेशन का मतलब जो आपका क्या हो गया, जो अनुमान वगैरह लगाए जा रहे थे उसके मध्य में एक टाइमली रिमाइंडर की बात हो रही है, ठीक है, ऐसी कोई बात आपकी editorial में हुई थी, उसके लिए आपको editorial को गो थ्रू करना पड़ेगा। सर अमिड आया है, एक बार थोड़ी सी बात यहाँ पे कर लें तो स्पेकुलेशंस होने चाहिए था ना, बीच में बात हुई है तो बीच में, बीच में होने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें होनी चाहिए, ये बीच में वैसे नहीं है, ये एक टाइप से टाइम की बात, ये मध्य का मतलब क्या होता है, किसी प्रोसेस के बीच में आ जाना, तो स्पेकुलेशन का जो प्रोसेस है ना उसके बीच की बात कर रहा है, तो यहाँ प्लूरल वाला कंफ्यूजन मत लेकर आना, समझ, बिटवीन वगैरह होता तो आपके दो होते हैं, ठीक है, समझ में आ रही चीज़। तो ये प्रोसेस को बता रहा है, स्पेकुलेशन का जो अभी लोगों के द्वारा क्या किया जा रहा है, अनुमान लगाए जा रहे हैं, उस स्पेकुलेशन के प्रोसेस के बीच में ये चीज़ आई है, समझ में आ रही है ना। तो ऐसे मत करना आप इसको, अगर एरर में आई गलत मत कर देना, क्योंकि यहाँ स्पेकुलेशंस होने चाहिए थे सर, क्योंकि अमिड, अमिड का मतलब मध्य में बीच में होता है, तो मध्य में किसी प्रोसेस के एक प्रोसेस है, एक ही प्रोसेस उसके बीच में नहीं आ सकता क्या कोई? आ सकता है ना, समझ में आ रही है ना आपके। तो उस तरीके से ये यहाँ पे क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है। या आपने बात करें एक धागा है, ठीक है, एक धागा है उसके बीच में गांठ लगी होती है, तो वो मध्य में नहीं होती क्या, अमिड नहीं होती क्या, वो होती है ना। तो उस वे में आपका गलत नहीं होता। ये चीज़ ध्यान रखना कि वर्क कैसे करता है अमिड, ये चीज़ आपको आनी चाहिए, अमंग नहीं है ये, समझ में आ रही है चीज़, अमिड है। अमिड एंड अमंग में क्या होता है, यही डिफरेंस होता है। अमंग तो बहुत सारी चीज़ों में से किसी को सिलेक्ट और ये करता है किसी के बीच में आ जाए, जैसे धागे के बीच में गांठ आ गई, ठीक है, समझ में आ रही है चीज़, ठीक है। नोट बना होता है ना धागे के बीच में, वो चीज़ उस तरीके से थ्रेड के बीच में जो नोट, जो आपकी रोप रस्सी वगैरह उसके बीच में नोट या गांठ वगैरह हो, उसके लिए यूज हो जाता है अमिड, क्योंकि वो मध्य को बताता है, उसको सिंगुलर प्लूरल से कोई मीनिंग नहीं होता। अमंग अलग बात करता है, वो सिलेक्ट करता है बीच में से, बहुत सारों के बीच में किसी चीज़ को बताता है। क्लियर है ये डाउट आपके। अब चलते हैं इसके पिक्चर एनालिसिस पे। तो पिक्चर एनालिसिस में यहाँ पे क्योट आता है और बड़ा ही मस्त क्योट आता है। क्या, व्हेन, जब, व्हेन पीपल डोंट नो, जब लोग नहीं जानते, what is going on in your life. On in sir साथ में आगे, अगर ये आपका एरर में आता तो इसको मैं गलत करता। क्यों गलत करता? क्योंकि सर दो प्रीपोजिशन साथ में आ गई, गलत, बिल्कुल गलत, आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि गोइंग ऑन, ऑन ऑफ को बता रहा है, ऑन का मतलब चालू, ऑफ का मतलब बंद, ठीक है, उसको बता रहा है। इन आपका प्रीपोजिशन की तरह यूज है, ऑन ओनली प्रीपोजिशन की तरह यूज नहीं होता, ऑन ऑन ऑफ को भी तो बताता है। गोइंग ऑन का मतलब चल रहा है, चालू फॉर्म में है, चलता हुआ कंटिन्यू फॉर्म में है। इन का मतलब में आपकी लाइफ में, समझ में आया, ऑन इन यहाँ पे गलत नहीं है। क्लियर हुआ? दो प्रीपोजिशन साथ में आ जाए तो जरूरी नहीं है वो गलत हो, आपको देखना पड़ेगा किस तरीके से वो यूज हुई है। समझ में आई ना बात? तो ये रूल है, वो रटना नहीं होता, क्योंकि स्टूडेंट्स जब रूल रटते हैं ना, वो देखते नहीं कि यहाँ पे ये बोलना क्या चाहता है, वो डायरेक्ट ये देखते हैं ऑन इन साथ में आके करो एरर, बस करो एरर, ये तो मेथड होता है। स्टूडेंट्स का क्या मेथड होता है रूल करने के बाद सही से बताना आप लोगों का, रूल्स की फॉर्म में जब आप करते थे तो आपका क्या मेथड होता था? आप लोगों का यही मेथड होता था ना कि जैसे टू के बाद में वी वन ना दिखे तो गलत करो, ठीक है, टू के बाद में वी वन ना दिखे तो गलत करो, टू के बाद में वर्ब की I N G आ जाए तो गलत करो, क्योंकि टू के बाद में वी वन आता है, ठीक है। उसके बाद में बात करें दो प्रीपोजिशन साथ में आ गई तो गलत करो। बहुत सारी वर्किंग आप करते हो ना, ऐसे गड़बड़ करते हो ना, बहुत सारी गड़बड़ करते हो। हैज़ हैव के बाद में वी थ्री ना आए तो गलत करो, ठीक है। हैड बीन के बाद में या तो I N G I, has been वगैरह के बाद में, has have been had been के बाद में या तो I N G I या वी थ्री आई, अगर वो ना आए, ठीक है, कुछ भी ना आए, डायरेक्ट नाउन आए तो गलत करो, लेकिन बी भी तो मेन एक्शन हो सकता है ना, बन चुका है ऐसा, ठीक है। तो ये जो रूल्स है ना, उसके कारण ये क्या होती है, सारी की सारी क्या होती है आप लोगों के साथ गड़बड़ होती है, ठीक है। ऐसे ही अपने करते थे पहले जब अपने रूल्स रटे होते थे, डायरेक्ट अपने क्या करते थे, यही चीज़ देखते थे, दो प्रीपोजिशन साथ में गलत करो, रूल नंबर पता नहीं कौन सा, ठीक है, टू के बाद में वर्ब की I N G I गलत करो, टू के बाद में वी वन आता है, रूल नंबर पता नहीं कौन सा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग गलत। अपने ऐसे ही करते थे ना, झूठ मत बोलना, ऐसे ही करते थे आप लोग, ठीक है, अपने सारे ऐसे ही करते थे पहले, अपने को जब सेंस अपना क्लियर नहीं था, मैं भी ऐसे ही करता था पहले, ठीक है, क्योंकि जब सेंस क्लियर नहीं था, जैसे टीचर्स ने पढ़ाया था उसके अकॉर्डिंग ही मैं करता था। लेकिन जब से फिर खुद के सेंस से newspaper editorial वगैरह पे वर्किंग स्टार्ट की, उसके बाद में ये सेंस बना कि अच्छा रियलिटी तो ये होती है। अपने ये सोचते थे, हमें तो सर वगैरह ने, कोई टीचर्स ने ये पढ़ बताया था तो हम तो ये सोचते थे, लेकिन अच्छा रियल में ये चीज़ें होती है, मतलब कॉन्सेप्चुअल होता है, मतलब ये भी इंग्लिश भी रटने वाली चीज़ नहीं, इंग्लिश भी एक साइंस है, समझ में आई चीज़? ये चीज़ बाद में समझ में आई थी, और जैसे समझ में अब देख लो क्या हाल कर रखा है इंग्लिश का, ठीक है, अपने कोई दिक्कत नहीं है किसी भी सब्जेक्ट में, ओनली इंग्लिश नहीं, किसी भी सब्जेक्ट में अपने को दिक्कत नहीं होती, क्योंकि अपना सेंस चमक चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने बात करें when people don't know what is going on in your life, कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, ये बिल्कुल सही लोगों की बात बता रहा है, लोगों की रियलिटी बता रहा है कि जब लोगों को नहीं पता कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है तो क्या होता है, दे स्पेक्यूलेट, वो क्या करते हैं, स्पेक्यूलेट करते हैं, अंदाजे लगाते हैं कि इसकी लाइफ में तो ये चल रहा है। ये लोगों का काम होता है, ऐसे नहीं कि अपने काम से काम रखें। लोगों को एक ज़रूर ये चीज़ होती है कि दूसरे की टांग खींचने में पता नहीं क्या मज़े आते हैं, ये तो आपको भी पता है क्योंकि आपके माइंड में भी ये चीज़ें आती होगी, समझिए, आप लोगों के माइंड में भी ये चीज़ें आती होगी, किसी दूसरे को देखकर क्या होता है, मन में विचार आते होंगे। कैसे विचार आते होंगे कि ये इसकी लाइफ में ये चल रहा है, खुद से अपने अनुमान लगाते हैं कि यार उसकी लाइफ में तो ये चल रहा है। अगर आपने सोचे कि यार वो तो ऐसे है, ये चीज़ें करता है, ठीक है, बाद में नहीं पता चलो अच्छा ऐसे तो ऐसे करता होगा, ठीक है, तो अपने अनुमान लगाना स्टार्ट करें, किसी के पर्सनल लाइफ में भी अपने घुस जाते हैं, जो कि क्या है, गलत है। उसके बाद में नेक्स्ट बोला उसने when they think they know, जब वो सोचते हैं कि उन्हें पता है, पहले जब उनको पता नहीं होता तो, तो वो क्या करते हैं, स्पेकुलेट करते हैं, अंदाजे लगाते हैं। तो क्यों अंदाजे लगा भाई, उसकी लाइफ है, उसको जीने दो, आप अपना काम करो ना। तो ये जो ये जो क्वालिटी जो इसने बताई है ना यहाँ पे, ये क्वालिटी किसकी होती है, अनसक्सेसफुल पर्सन की होती है, जेलस पर्सन की होती है, जो जलन ईर्ष्या करता है किसी के सक्सेस से, या फिर जो अनसक्सेसफुल पर्सन होता है वो इसकी क्वालिटी होती है। जो सक्सेसफुल पर्सन होता है वो उसकी क्वालिटी नहीं होती, वो इग्नोर करता है, वो ध्यान नहीं देता, ठीक है। When they think they know, जब वो सोचते हैं कि उन्हें पता है, दे क्या करते हैं, फैब्रिकेट, वो क्या करते हैं, फैब्रिकेट करना स्टार्ट कर देते हैं। दे फैब्रिकेट, फैब्रिकेट का मतलब खुद से बातें बनाना स्टार्ट कर देते हैं, बिल्कुल सही है। क्या बोला इसने, दो बातें, When people don't know what is going on in your life they speculate. जब लोगों को नहीं पता होता कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपकी क्या कंडीशन चल रही है, तो वो ओनली स्पेकुलेट करते हैं। किसी की लाइफ बहुत अच्छी चल रही हो, ठीक है, तो उसके लिए स्पेकुलेट करते हैं कि इसकी लाइफ तो बर्बाद है, कोई मतलब नहीं है, दुखी रहता है हमेशा, चाहे वो ना हो। और अगर मान लो कोई पर्सन दुखी है, उसके इंटरनल उसको प्रॉब्लम हो रही है, कोई कोई भी गड़बड़, जैसे मान लीजिए अब लॉकडाउन की अपने बात करें तो लॉकडाउन में क्या है कि लोगों के काम ठप हो चुके हैं, सभी के काम ठप हो चुके हैं, तो वो सामने से तो आपको दिखता है कि बहुत ज़्यादा खुश है, ये चीज़ें आपको नोटिस करनी चाहिए, बहुत ज़्यादा खुश है, उसको किसी चीज़ की जरूरत नहीं है, लेकिन रियल में उस बंदे को बहुत ज़्यादा किसी फाइनेंशियल फॉर्म में बात करें, किसी भी वे में बात करें, उस पर्सन को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। लेकिन अपने क्या सोचते हैं उनके लिए कि ये इस बंदे का तो काम बड़ा मस्त चल रहा है, समझ में आई चीज़, चाहे वो क्या कर रहा हो, स्ट्रगल कर रहा हो, समझ में आई चीज़। इस तरीके से अपने क्या होता है माइंड में चलता है। ये रियलिटी है ह्यूमन बिहेवियर की। When they think they know, जब वो सोचते हैं कि उन्हें पता है, दे फैब्रिकेट। जब वो उनको लगता है कि उन्हें पता लगे तो फैब्रिकेट करना स्टार्ट कर देते हैं। क्या फैब्रिकेट करना, उसके बारे में बातें बनाना, मतलब खुद से ही बना देते हैं कि हाँ ऐसा चल रहा है उसकी लाइफ में। वो सोचते हैं कि मुझे पता है उसकी लाइफ में क्या चल रहा है, तो उस तरीके से, जो कि क्या है बिल्कुल गलत है। अपने को नहीं पता होता रियलिटी, जब तक आप उससे बात नहीं करोगे, जब तक उससे पूछोगे नहीं, तब तक वो कुछ भी नहीं बता पाएगा आपको, तब तक आपको पता नहीं लगेगा। आगे बात करें, and when they do know, और जब वो जानने लग जाते हैं तो क्या होता है, दे जस्ट हेट, वो केवल क्या करते हैं, उससे हेट करते हैं, घृणा करते हैं। ये होता है इंसान, समझे? जब लोगों को पता नहीं होता उसकी लाइफ में क्या चल रहा है तो वो अंदाजे लगाते हैं, मतलब दूसरे की लाइफ से उनको मतलब है। और जब उनको लगता है कि उन्हें पता है तो वो क्या करते हैं, खुद से गढ़ना स्टार्ट कर देते हैं बातों को। और जब उन्हें पता लग जाता है तो वो नफरत करना स्टार्ट कर देते हैं। समझ में आ रही है चीज़? ये रियलिटी है इंसान की। इसलिए क्या करना होता है, इनको इग्नोर करना होता है। जो आपसे जलते हैं, आपकी सक्सेस से जलते हैं, तो क्या होता है, बहुत सारे लोग मैंने देखे हैं जो कोई पर्सन आप पे कमेंट कर दें, वो टांग क्यों खींचते, जानबूझकर खींचते, वो जलते हैं इसलिए वो बोलते हैं। उनको पता है ये पर्सन सक्सेसफुल है, उनको ये पता होता है कि ये पर्सन क्या है, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, सिर्फ वो जलते हैं ना इसलिए वो गुस्से में कुछ भी नॉनसेंस बोल देते हैं आप लोगों के लिए, कुछ भी कि तेरी क्या औकात है, तेरे से कुछ नहीं हो सकता। साथ में उनको पता है इसने बहुत कुछ कर रखा है, फिर वो जलते हैं, आपको डिसलाइक करते हैं। समझ में आ रही चीज़ क्यों करते हैं? क्योंकि उनको पता है। जिस दिन एक चीज़ ध्यान रखना, जिस दिन आप लोग डिसलाइक होने लग गए ना, इसका मतलब आप सक्सेसफुल पर्सन बनने लग गए। समझ में आई चीज़? क्योंकि सक्सेसफुल पर्सन का यही निशानी होती है, जो फेम मिलनी होती है, फेमस होते हो आप यहाँ सक्सेसफुल होते हो, तो उसकी सबसे बड़ी यही निशानी है, यही साइन है कि लोग आपसे जलना स्टार्ट कर देंगे, आपको डिसलाइक करना स्टार्ट कर देंगे। तो जब आपको कोई डिसलाइक करे या आपके लिए कुछ कमेंट करे, ठीक है, तो आप लोगों को क्या करना होता है, सामने तो नहीं करते, पीछे से करते हैं, तो आपको कमेंट करें तो कई लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, वो क्या कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं कि यार मेरे लिए क्यों बोल रहे हैं, मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं, मैं तो हमेशा सही बोलता हूँ, मैं तो हमेशा सबका साथ ही देता हूँ, सबके लिए पॉजिटिव बातें बोलता हूँ, फिर भी लोग मेरे मुझे डिसलाइक क्यों करते हैं, मेरे लिए गलत क्यों बोलते हैं। तो लोग क्या होते हैं, वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। और इसी चीज़ का तो वो चाहते हैं कि ये चीज़ उनके अंदर आए, जो आपसे जलते हैं वो। समझ में आई चीज़? तो आप लोगों को सक्सेसफुल पर्सन की निशानी क्या है, आप अपना काम करो, अपने कर्म करो और ऐसे लोगों को इग्नोर करो, बाढ़ में जाए। समझ में आई चीज़? ऐसे लोग क्या जाए, बाढ़ में जाए, कुछ भी करे, उनका अपने को कोई मतलब नहीं है। आप अपनी जो करियर है, अपनी जो लाइफ है, जो आपकी ग्रोथ है, उस पर फोकस करो, तभी आप सक्सेसफुल पर्सन बनोगे। ये एक मूल मंत्र है सक्सेसफुल पर्सन बनने का। अगर गुस्सा भी आ जाए तो पी जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। एक दिन आप बहुत फेमस होगे, दुनिया बोलेगी, वो अपने आप मर जाएंगे। जिस दिन आप हाई लेवल पे आओगे, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाओगे, उस दिन क्या हो जाएगा, दुनिया आपके लिए बोलेगी, आपको बोलने की जरूरत नहीं है। देखो बड़ाई खुद से करने की जरूरत नहीं होती, आप लोगों को बोलने की जरूरत नहीं है। जब दुनिया आपके लिए बोले इसका मतलब आपने कुछ अच्छा काम किया, और जो आपसे जलते हैं उस दिन वो खत्म हो जाएंगे बिल्कुल। और जैसे ही आप ग्रोथ करोगे वो डिक्रीज होंगे, क्योंकि उनको जलन होगी, फिर वो अंदर ही अंदर क्या होंगे, घुटेंगे और खुद को खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मारेंगे और खुद को ही बर्बाद कर लेंगे। आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते अगर आप में कुछ है तो। समझ में आ रही है चीज़? ये बात है। स्पेकुलेशन यूज कर लेना। सबसे बड़ा स्पेकुलेशन क्या है? सबसे बड़ा स्पेकुलेशन कि सर आरआरबी का एग्जाम पोस्टपोन होगा क्या? समझ में आ रही चीज़? आरआरबी का एग्जाम पोस्टपोन। उससे भी बड़ा स्पेकुलेशन एसबीआई का एग्जाम हो सकता है एक महीने में होने वाला है, हो सकता है अगले साल हो। स्पेकुलेशन ये फिक्स नहीं है, ठीक है। हो सकता है एक महीने में हो जाए, हो सकता है नेक्स्ट ईयर हो। समझ में आई चीज़? क्योंकि अगर ये आपके क्या होता है प्रॉब्लम ज़्यादा चलती है तो ये बड़ा स्पेकुलेशन। चलो आज अपने स्पेकुलेशन करते हैं, घर पे कैसे करना है। चलो आज अपने स्पेकुलेशन करते हैं कि एसबीआई का एग्जाम कब होगा, एसबीआई प्री का रिजल्ट कब आएगा। चलो अपने स्पेकुलेशन करते हैं कि आर आरआरबी का एग्जाम पोस्टपोन होगा नहीं होगा। चलो घर वालों से बोलना, चलो अपने सब मिलकर क्या करते हैं, स्पेकुलेशन करते हैं ये कोरोना कब खत्म होगा। समझ में आया चीज़? तो इस तरीके से स्पेकुलेशन को आप यूज कर सकते हो, याद हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? आगे चलें नेक्स्ट वोकेब पे। तो नेक्स्ट वोकेब आपकी आती है clinch. What is the meaning of clinch? जल्दी जल्दी मुझे इसका आंसर दो। What is the meaning of clinch? Now come to the complete analysis of this particular vocab. यहाँ पे जो मीनिंग आता है, what is the meaning coming out? The meaning is in Hindi. Hindi के अंदर अपने देखें तो मैं इंग्लिश में चला गया, ठीक है। हिंदी में तो हिंदी बोलनी पड़ेगी, मैंने सोचा थोड़ी देर इंग्लिश बोल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बात करें हिंदी में देखें तो प्राप्त करना, लिपट जाना, लिपट जाना बिल्कुल सही है। दृढ़ करना, दृढ़ करना मतलब मजबूत करना, पकड़, पकड़ वगैरह को बताता है। तो ये बिल्कुल सही है ये चीज़। अब अपने क्या होता है, अपने कोई पुराना फ्रेंड अपने को मिलता है तो अपने उससे लिपट जाते हैं ना, तो आप बोलना आज आप क्लिंच करते हैं, ठीक है। समझ में आ रही है आप लोगों की चीज़? तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। जैसे पुराना फ्रेंड आपको मिले कोई, ठीक है, इतने टाइम बाद मिले तो कितनी खुशी होती है, तो आप क्या बोलोगे, आजा क्लिंच करते हैं। क्या बोलोगे, आजा क्लिंच करते हैं। <laughs> याद हो जाए, वो बोले भाई क्या करना चाहता है ये, क्लिंच क्या होता है, तो आप फिर उसको मीनिंग बताना दो, कुछ देर बताना मत, वो क्या रहेगा बिल्कुल ऐसे डरा हुआ रहेगा, पता नहीं फड़ीड़ ना दे दे, मतलब फड़ीड़ मतलब थप्पड़ वगैरह ना रख दे या कुछ गड़बड़ ना कर दे, ठीक है। इस तरीके से वो क्या करेगा, सोचेगा। समझ में आ रही है आप लोगों के? तो आप क्या करना है, आजा क्लिंच करते हैं। इतना बोलते क्या हो जाएगा उसके, है ना, एक बार तो वो ऐसे हो जाएगा कि भाई बात करना क्या चाहता है, बोल क्या रहा है, तो समझ में नहीं आ रहा। उसके बाद उसको मीनिंग बताना, दोनों के याद हो जाएगा मस्ती मस्ती में। समझ में आ रही है चीज़? तो इस तरीके से यूज करना। क्लिंच का मतलब पकड़ लेना, किसी चीज़ को जकड़ लेना। जैसे अब की बार, अब की बार क्या करेंगे, क्या करेंगे? बैंकिंग जो है जॉब है, उसको बैंक की जॉब को क्या करेंगे? क्लिंच करेंगे, ऑफिसर बनेंगे, ऑफिसर पोस्ट को क्लिंच करेंगे, हाथ से नहीं जाने देंगे। अब की बार क्लिंच करके रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, फोड़ देंगे अब की बार। समझ में आई चीज़? क्लिंच करते हुए फोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद मीनिंग की बात करें इंग्लिश में, यहाँ पे hold in a tight grasp, hold in a tight grasp, grasp का मतलब पकड़ना, टाइट का मतलब कसकर, कसकर किसी चीज़ को पकड़ना, बिल्कुल सही है क्लिंच, ठीक है। ये गेम भी खेलते हो ना आप, आपने खेलते ही हैं, पेन वगैरह खींचना, मतलब फालतू के गेम नॉनसेंस बच्चों वाले, ठीक है। क्या करना, पेन कि हम मेरे हाथ से ये छीन के बता, क्योंकि फ्री बैठे हैं और करें क्या कि मेरे हाथ से ये पेन छीन के दिखा दे, दम है तो, ठीक है। तो वो भी क्या है, क्लिंच कर रखा आपने कि मैं क्लिंच करता हूँ इसको, तो इसको क्या करता, डिसएंटेंगल करके दिखा दे। दो मीनिंग अपने साथ, दो वोकेब साथ साथ होगी। मैं क्लिंच करता हूँ तो इसको डिसएंटेंगल करके दिखा दे मेरे हाथ से। समझ में आ रही है, इस तरीके से यूज कर सकते हो। सिनोनिम देखें, सील फिक्स, सील का मतलब चिपकाना, किसी चीज़ को फिक्स करना, और फिक्स आपका चिपकाना होता है, ये बिल्कुल सही है सिनोनिम। एंटोनिम डिले, अब ये डिले आपका टाइमिंग फॉर्म में आ जाएगा। जैसे मान लीजिए क्लिंच का मतलब समय को पकड़ लेना, मतलब समय के साथ चलना, और डिले का मतलब देरी हो जाना, ठीक है। यूजेज यहाँ पे देखें, but the war once again clinch the issue, लेकिन वॉर जो युद्ध है उसने एक बार फिर से क्या कर दिया, क्लिंच कर दिया इश्यू को। इश्यू को मतलब जो मुद्दा था उसको क्या कर दिया, क्लिंच कर दिया, मतलब वापस से गर्म गर्मा गर्म बना दिया उसको, गर्मजोशी लेकर आ गया, गर्म कर दिया मुद्दे को, जो इश्यू था उसको जकड़ लिया वॉर ने, मतलब मुद्दा वापस से स्टार्ट हो गया। editorial में क्या था, India into a stronger clinch with India, क्या एक स्ट्रॉन्गर क्लिंच के साथ विद वॉशिंगटन, ऐसा कुछ था ना, आपको editorial में देखना पड़ेगा, editorial में कंप्लीट सेंटेंस के लिए जाना पड़ेगा। चलते हैं पिक्चर एनालिसिस पे। तो पिक्चर एनालिसिस यहाँ पे बात करें तो आपको एक ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा होगा और ये क्या हो रहा है, क्लिंच हो रहा है। देखो ऐसे क्लिंच मतलब जकड़ रहा है, इसको क्या किया, प्रेस किया जा रहा है, तो ये आपस में क्या हो गया, क्लिंच हो गया। बीच में कोई इसके एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ जो हो सकता है एडहेसिव ऑब्जेक्ट हो, आपका चिपकाने वाला हो, तो उसको क्या कर रहा है, अदे, अदेर कर रहा है, यहाँ पे चिपका रहा है। तो ये क्या है आपका एक टाइप से क्लिंच करो, किसी चीज़ को आप ऐसे क्लिंच करते हो, स्पंज वगैरह एक टाइप से है, तो उसको क्या करना, क्लिंच करना, स्पंज को, यानी स्पंज को अपने क्लिंच करते हैं उस तरीके से, ये आपकी याद हो जाएगा। यूज़ करना मैंने आपको बता दिया कैसे करना है क्लिंच, कि आज यहाँ क्लिंच करते हैं, ठीक है। अपनी अपने अपनी मदर होती है, फादर होते हैं, उनके साथ भी क्लिंच करते हैं कि पापा आज बहुत ज़्यादा मन हो रहा, मम्मी आज बहुत ज़्यादा मन हो रहा, मतलब अंदर से ऐसे खुशी आ रही है या फिर घबराहट, कुछ भी मान लीजिए किसी भी तरीके से, आज मेरा बस पता नहीं मूड बहुत मस्त वाला है, मुझे आपको हग बोलते हैं ना अपने, तो वहाँ पे बोलना क्लिंच करने का मन हो रहा है। समझ में आ रही है चीज़ इस तरीके से। जैसे मान लीजिए आप गेम खेलते हो कि हाथ अपने पकड़ लेते किसी का, अपने खेलते हैं ना ऐसे बचपन में बच्चे खेलते थे, ठीक है, जैसे बचपन में अपने खेलते थे, हाथ पकड़ लिया कि छुड़ा के दिखा दे दम है तो मैं क्लिंच करता हूँ, ठीक है, तो वो उस तरीके से हाथ पकड़ के बोल देना कि क्लिंच कर लिया, अब छुड़ा कर दिखा दे, ठीक है, डिसेंट एंगल होकर दिखा दे, तो दो दो वो क्या आपके साथ में होगी। तो इस तरीके से आप यूज़ करोगे तभी आपके वो याद होगी, कुछ दिन यूज़ कर लोगे ये आपके क्या हो जाए परमानेंट फिक्स हो जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट वोकेब पे। नेक्स्ट वोकेब जो आपकी आती है वो आती है collision. What is the meaning of collision then, जल्दी बताओ मुझे, what is the meaning of collision.
चलें इसके हम कंप्लीट एनालिसिस पे, ठीक है, तो चलते हैं फिर इसके कंप्लीट एनालिसिस पे। तो यहाँ पे जो इसका मीनिंग निकल कर आता है वो क्या आता है, टक्कर, टकराव, संघर्ष। टक्कर, टकराव, संघर्ष को ये बताता है कोलिजन। दो लोगों के बीच में लड़ाई हो जाना भी एक कोलिजन है, ठीक है। दो लोगों के बीच में जो लड़ाई होती है उसको भी कोलिजन बोल सकते हो। इसका मतलब ये नहीं है कि आप हमेशा इसको टक्कर ही देखो, वो टक्कर ही है एक टाइप से, वैसे टक्कर होगी, फिजिकल टक्कर होनी जरूरी नहीं है। दो लोग लड़ रहे हैं आपस में, बातों से लड़ रहे हैं तो भी उनके बीच में कोलिजन है। ऐसे नहीं है कि दूर से भाग के और एक दूसरे के साथ सर भिड़ाया उन्होंने अपना, जो उनका सिर होता है वो एक दूसरे के साथ हेड को क्या किया, दूर से आए भाग के, जैसे कैसे, जैसे मान लीजिए दो जानवर लड़ते हैं, जैसे दो सांड लड़ते हैं, मतलब अपने दो भैंसे लड़ते हैं, उनकी तरह ऐसे नहीं है कि जब भी आपको ऐसे बोल दे कोई, आपको इंग्लिश में बोल दे there is a collision between our neighbours, ऐसे कोई बोल दे, ठीक है, there is a collision between our neighbours, we should move fast to disentangle them, ठीक है, इस तरीके से आप यूज़ कर दो, ठीक है। तो इस तरीके से कि अपने जाकर उनकी लड़ाई को रोकते हैं, इस तरीके से आप यूज़ करोगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके माइंड में पिक्चर बने कि दोनों क्या कर रहे हैं, सर भिड़ा रहे हैं जोर जोर से एक दूसरे के साथ, सर फोड़ दिया एक दूसरे का, सिर भिड़ा भिड़ा कर आपस में हेड को, तो ऐसा नहीं होगा। टक्कर कोलिजन वैसे भी होती है आपकी दो के बीच में, तू तू मैं में हो जाए वो भी एक टाइप का कोलिजन ही होता है। मीनिंग यहाँ पे देखें, a moving object crashes into something, एक मूविंग ऑब्जेक्ट जो मूव करता हुआ ऑब्जेक्ट है, क्रैशेज इनटू समथिंग, वो क्या हो जाए, क्रैश हो जाए, टक्कर खा जाए, टूट जाए किसी के साथ भिड़कर, तो उसको बोलते हैं। बिल्कुल सही है। यहाँ पे सिनोनिम देखिए कॉन्फ्लिक्ट, विवाद, स्मैश, तोड़ना या टक्कर, बिल्कुल सही है। एंटोनिम क्रिएशन, एक तो चीज़ तोड़ रहे हो आप, टक्कर लड़ हो रही है वहाँ पे, संघर्ष टकराव हो रहा है, टूट रही है चीज़, एक क्रिएशन एक निर्माण कर रहे हो। एक तो आप लोगों का, दो लोगों का आपस में कोलिजन हो गया, मतलब दोनों में बहस होगी, दोनों में लड़ाई होगी, अब एक दूसरे के अपोजिट अगेंस्ट हो गए वो, ठीक है, अब वो दोनों बात नहीं करते एक दूसरे से, वो कोलिजन है उनका। और एक वो क्रिएशन कर रहे हैं, नए रिलेशन का क्रिएशन कर रहे हैं, तो वो आप आपस में जुड़ना हो गया, ठीक है, समझ में आ रही चीज़, तो ये आपका एंटोनिम हो जाएगा। यूजेस यहाँ पे देखें, their van was involve in a collision with a car, मतलब उनकी जो वैन थी वो इन्वॉल्व थी in a collision with a car, car के साथ है कोलिजन में, कार के साथ क्या हो गई थी वो वैन आपकी क्या हो गई थी, टकरा गई थी। editorial में देखें, which is on its own collision course with Beijing, मतलब बीजिंग के साथ खुद के कोलिजन कोर्स में ये बात कर रहा है, ऐसा कोई आपका editorial में सेंटेंस यूज हुआ था। कंप्लीट सेंटेंस के लिए editorial गो थ्रू कर लेना। यहाँ पे देखते हैं पिक्चर एनालिसिस, तो पिक्चर एनालिसिस की बात करें तो यहाँ पे पिक्चर बड़ी ही शानदार आती है। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक भेड़ है, शिप है, ठीक है, वो क्या कर रही है, ये पर्सन क्या कर रहा है, मछली वगैरह पकड़ रहा है, दिखाई दे रहा होगा आपको, उसके हाथ में जो कांटा है उसे क्या कर रहा है, मछली वगैरह पकड़ रहा है पानी में। और ये देखो पीछे बैक गियर लगाकर, बैक गियर लगाकर मतलब पीछे थोड़ी बैक हटकर रन अप लिया है एक टाइप से, जैसे अपने बॉलिंग वगैरह करते हैं क्रिकेट में, वैसे रनअप लेते हैं। देखना अब ध्यान से, ये देखो पीछे रनअप ले रही है और अब देखो पूरा लेवल बनाकर, देखो कैलकुलेशन कितनी शानदार है, मतलब आपसे तो इसकी कैलकुलेशन अच्छी है, देखो कितना शानदार लेवल बनाया कि इस कैलकुलेशन का इतनी दूर से भाग के आऊँ तो वो बंदा इतनी दूर जाकर गिरेगा। तो कोलिजन की जो क्या है इक्वेशन सेट करके भेड़ ने क्या की, उसको टक्कर मारी है, दिख रहा होगा आपको। तो ये है कोलिजन। और ऐसा कोलिजन आपके साथ कभी हुआ है क्या, किसी वे में किसी ने आपको टक्कर दी हो कभी चलते हुए हो किसी जानवर ने, ऐसा कोलिजन हुआ है क्या? तो वो आपका क्या था, एक टाइप का कोलिजन था। घर पे यूज करने का मेथड मैंने बता ही दिया, ठीक है। किसी चीज़ के साथ टक्कर हो जाए, अपनी होती है, जैसे अपने घर से, घर में क्या होते हैं, गेट से बाहर निकल कई बार गेट के टकरा जाते हैं, या फिर अपने बोले चारपाई वगैरह के अपने टकरा जाते हैं, बेड वगैरह के टकरा जाते हैं, या आपस में भी टकरा जाते हैं फैमिली मेम्बर के साथ, तो क्या वो ओहो कोलिजन हो गया। इस तरीके से आप बात करो, ओहो कोलिजन हो गया। बाहर आप जाते हो, बाहर भी टक्कर हो जाती है, गाड़ी वगैरह भिड़ जाती है तो कि कोलिजन हो गया, चलो किसी के लगी नहीं लेकिन कोलिजन हो गया यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। एक दूसरे के साथ सर भिड़ जाए आपका, ठीक है, तो भी क्या है कोलिजन। दो गंजे लोगों का सर भिड़े तो मज़े नहीं आएंगे, तो वो क्या है महा कोलिजन बोल सकते हो इसको, ठीक है। इस तरीके से आपके क्या हो जाएगा, याद हो जाए। क्लियर है। अब चलते हैं नेक्स्ट वोकेब पे। नेक्स्ट वोकेब जो आपकी आती है वो आती है कोलिशन। ये आपकी जो लास्ट वोकेब है इस editorial की, कोलिशन। तो जल्दी जल्दी मुझे इसका मीनिंग बताओ, बताओ यहाँ पे, what is the meaning of coalition, what is the meaning of coalition. चलते हैं इसके कंप्लीट एनालिसिस पे। तो कंप्लीट एनालिसिस में देखें तो यहाँ मीनिंग आता है गठबंधन, गुटबंदी, गठबंधन होना, ठीक है, गुटबंदी होना मतलब गुट में बंधन होना, सम्मिलन, सर सम्मिलन नहीं होता, सम्मिलित होता है, ये गलत है, हिंदी में आ जाए तो गलत, गलत है ना, नहीं है। सम्मिलन, मिलन होना, सम्मिलन का मतलब साथ में मिलन होना, मिलन होना, सम्मिलन का मतलब बहुत सारे लोगों का एक साथ मिलन होना, सम्मिलन, ठीक है। कोलिशन सम्मिलन को बताता है, सम्मिलित तो शामिल होने को बताता है, और ये कोलिशन सम्मिलन को बताता है, लोग जो सम्मिलन करते हैं। मेल हो गया, मैल, मैल, मैल का मतलब मिलना, एक मैल होता है आपके क्या होता है, डबल ए की मात्रा होती है यहाँ पे, ठीक है, ए की क्या होती है, डबल मात्रा होती है, वो मैल क्या होता है, मैल, मैल होता है जो आपका मैल निकलता है, कपड़े का मैल वगैरह, वो अलग चीज़ होती है, ठीक है। और ये मैल है तो ये ध्यान रखना आपका एक टाइप से सिमिलर वर्ड है। सिंगल ए की मात्रा के साथ जो होता है, सिंगल एक मात्रा के साथ जो आपकी एक ही ए मात्रा के साथ क्या होता है आपका मैल मिलना होता है, और दो मात्रा हो जाए ऊपर मे के, मैं के ऊपर तो क्या हो जाता है आपका मेल, वो वाला मेल जो धोने वाला मेल है वो मेल हो जाता है। समझ में आया? तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, इन दोनों में डिफरेंस है। तो वहाँ एग्जाम में अगर आरआरबी हिंदी अटेम्प्ट करते हो आप, इंग्लिश की जगह हिंदी अटेम्प्ट करते हो, तो वहाँ पे ध्यान रखना कि कौन सा मेल है और किस तरीके से बात हुई है, ये भी एरर आ सकती है। आगे अपने बात करें संघ, ठीक है, संघ, संगठन वगैरह बिल्कुल सही है।
आगे अपने बात करें मीनिंग यहाँ पे इंग्लिश में the state of being combined into one body. The state, state का मतलब आपका बीइंग कंबाइंड, कंबाइंड हो, जुड़ा हुआ हो, इनटू वन बॉडी, एक ही संस्थान में जुड़ा हुआ हो। स्टेट का मतलब क्या हो गया, राज्य थोड़ी जुड़ा होगा, मतलब स्टेट अवस्था, परिस्थिति। स्टेट यहाँ पे दो मीनिंग होते हैं आपके स्टेट के, एक तो राज्य को बताता है, स्टेट क्या बताता है, सिचुएशन, पोजीशन को भी बताता है। मतलब स्टेट अवस्था क्या हो आपकी, कंबाइन, एक ही बॉडी में कंबाइन होने के, मतलब एक साथ मिले हुए, जुड़े हुए होने की जो आपकी होती है। सिनोनिम की बात करें, यूनियन बिल्कुल सही है, गठबंधन, एसोसिएशन गठबंधन आपका होता ही है संस्थान वगैरह का, तो ये आपका क्या हो गया, संगठन वगैरह, तो ये सिनोनिम हो जाएगा। एंटोनिम देखें, सेपरेशन, अलग, अलगाव को बताता है, सेपरेशन अलगाव, अलग होना, अलगाव, अलगाव आए, अलगाव का मतलब क्या होता है, अलग होने को बताता है, उसको अलगाव बोलते हैं हिंदी में, जरूरी है ये आपके लिए। डाइवोर्स का मतलब भी अलग होना। यूजेज यहाँ पे देखें, the coalition he leads is larger than ever, ये आपका सेकंड सब्जेक्ट क्लोज है। द कोलिशन, कोलिशन का मतलब जो आपका गठबंधन है, ही लीड जिसको वो लीड करता है, जिसका वो नेतृत्व करता है, इज लार्जर, वो बड़ा है, देन एवर, हमेशा से, मतलब आज तक का जब हमेशा से जितना था वो उससे बड़ा है, मतलब अब सबसे ज़्यादा बड़ा है अगर अपने बात करें तो पुराने के मुकाबले में, कंपैरिजन में। editorial में आए, India should also seek to build coalition with, India should also seek to build coalition with, India को क्या करना चाहिए, देखना चाहिए कोलिशन करने का विद मिडिल पावर वगैरह, यूरो, ईयू वगैरह, यूरोपियन यूनियन, जापान वगैरह की बात हुई थी, तो आप जो editorial उसको गो थ्रू कर लेना कंप्लीट आपके सेंटेंस के लिए। ठीक है, चलते हैं इसके पिक्चर एनालिसिस पे। पिक्चर यहाँ पे देखते हैं क्या निकल कर आती है। यहाँ पे फिर से क्योट आता है, क्योट में क्या लिखा हुआ है, बड़ा ही मस्त क्योट है। यू विन, आप जीतते हो बाय वर्किंग हार्ड, किससे, हार्ड वर्किंग के द्वारा, बिल्कुल सही है, मेहनत के द्वारा आप जीतते हो। Making tough decision, tough decision मतलब जिंदगी में आपको टफ डिसीजन, रिस्क लेने चाहिए, ठीक है। एंड बिल्डिंग कोलिशंस, और क्या बिल्ड करते हुए क्या कोलिशंस वगैरह, कोलिशन का मतलब क्या हो जाएगा, गठबंधन वगैरह को बिल्ड करते हुए। क्लियर आप लोगों के? तो ये जीत आपकी तभी होगी जब आप उस रास्ते पे जाओगे, रिस्क तो आपको लेना पड़ेगा। अगर आप डर रहे हो वहां जाने से कि पता नहीं क्या होगा, तो आप कभी नहीं जीत पाओगे। तो हार्ड वर्किंग, टफ डिसीजन बनाने पड़ेंगे, कोलिशन आपको करना पड़ेगा, संगठन आपको बना, लोगों को मिलकर आपको चलना पड़ेगा अगर आपको जीतना है तो। बिल्कुल सही बात है। जैसे मान लीजिए आरबीआई के एग्जाम की बात करें तो बहुत सारे स्टूडेंट्स फॉर्म ही फिल नहीं करते। क्या सोचकर फिल नहीं करते कि आरबीआई है, पोस्ट ही बहुत ज़्यादा कम है, हम कैसे करेंगे। तो जब तक आप फॉर्म फिल करके अप्लाई करके एक बार एग्जाम देने नहीं जाओगे तब तक आरबीआई में तो वैसे ही नहीं जा सकते आप। तो ट्राई करने में क्या जाता है, इतिहास वही रचते हैं जो कोशिश करते हैं। समझ में आ रही है चीज़? तो कोशिश करने में क्या जाता है, जो सेलेक्ट हो रहे हैं वहाँ पे वो भी तो आप जैसे ही है ना, वो भी तो इंसान ही है, कोई दूसरे ग्रह से तो नहीं आए हुए ना, कोई इंटेलिजेंट पर्सन जिनका मतलब क्या माइंड में चिप लगी हुई है कंप्यूटर की, समझ आई चीज़, प्रोग्रामिंग वगैरह की हुई है, माइंड में चिप लगी हुई है, ऐसे तो कुछ नहीं है ना। आप जैसे ही नॉर्मल इंसान, आम इंसान वो है, ठीक है, कोई दूसरे ग्रह से आए हुए नहीं है, ठीक है, समझ में आए, कोई एलियन नहीं है, समझ में आ रही है ना आप लोगों के। तो जब वो सिलेक्शन ले सकते हैं तो आप क्यों नहीं ले सकते। तो ये चीज़ आपके माइंड में होनी चाहिए, आपको टफ डिसीजंस बनाने पड़ेंगे अगर आपको ग्रो करना है तो। अगर आपको नॉर्मल वे में जॉब लेनी है, बस ज़िंदगी काटनी है कि क्या हुआ, सुबह घर से टिफ़िन लेकर गए, वापस घर पे आ गए, सुबह वापस घर से टिफ़िन लेकर गए, वापस आए, बच्चों को खिला लिया, घर के घर पर आकर छोटे बच्चों को खिला लिया, ठीक है, उसके बाद क्या किए, घर का काम कर लिया, सो गए, सुबह वापस से उठे, टिफ़िन लिया और वापस से ऑफिस चले गए, वापस आ गए। ये एक बार सोच कर देखना आप माइंड में, आप आंखें बंद करके सोच के देखना, ये कोई लाइफ है क्या? ये कोई लाइफ है क्या कि एक ये तो जानवर भी करते हैं ना, कुत्ते भी तो यही चीज़ करते हैं। क्या करते हैं, खाना खा लिया, सो लिए, वापस किसी घर चले गए, वहाँ से रोटी खा ली, वापस से चले गए, घर पे चले गए, सो गए, उसके बाद अगले दिन गए, वापस से किसी के घर गए, ऑफिस मतलब घर गए मतलब किसी के ऑफिस गए, अपने ऑफिस मतलब घर गए, किसी घर, वहाँ से उनको रोटी मिल गई, वापस आ गए, कई बार लात भी मिल गई, ठीक है। तो इस तरीके से अपने बात करें तो वो केस है। तो इंसान हो तो कुछ अलग करो, इंसान क्या होता है, सबसे अलग होता है, कुछ अलग करना होता है इंसान को, क्या कि अपना नाम कमाओ, कुछ ऐसा करके जाओ दुनिया में कि दुनिया आपको क्या करे, याद करे। अब सुबह आप डेली रूटीन सेम का सेम सोच कर देखना कितना बोरिंग हो रहा है ना। बस हाँ जॉब मिल गई, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही है, पैसे आ रहे हैं, बस हाँ ठीक है, उससे सेटिस्फाइड है, ठीक है। तो पैसा ही सब कुछ थोड़ी होता है, नाम भी तो होता है ना कि आपको दुनिया जाने, आपको अलग आपकी पहचान बने दुनिया के अंदर, बोले कि ये बंदा ये चीज़ें कुछ अलग करके जाओ, इस दुनिया को कुछ देख कर जाओ, जिस उद्देश्य के लिए आप जिस दुनिया में आए हो। हर बंदे का कोई ना कोई एक उद्देश्य होता है, वो इसी पर्पज से दुनिया में आता है, कुछ अलग करने के लिए, समझ में आए, वो उद्देश्य को पूरा करो आप। ये नॉर्मल वाली लाइफ है, ये भेड़ चाल है, ये तो जानवर भी करते हैं, तो अपने और जानवर में फ़र्क क्या रहा जब आप कुछ कर ही नहीं पा रहे। तो जब आप जाओ इस दुनिया से तब दुनिया आपके लिए क्या करे, रोए। समझ में आ रही है चीज़? दुनिया आपको याद करे कि वो पर्सन क्या था। जैसे अब्दुल कलाम जी की अपने बात करें, अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात करें, समझ में आए इन लोगों की बात करें, आइंस्टाइन की बात करें, ठीक है, स्टीफन हॉकिंस की अपने बात करें, समझ में आ रही है चीज़? तो इन लोगों की अगर अपने बात करें तो उस वे में स्टीव जॉब्स की बात करें तो ऐसा कुछ करके जाओ कि दुनिया आपको याद करे। वो तो लाइफ है, फिर तो मज़े हैं कि इंसान होने के, फिर तो ये मज़े हैं कि अपने इंसान हैं, इस बात के मज़े हैं। और अगर ऐसे ही नॉर्मल आपको रूटीन जीना है जैसे गाड़ी चलती है, ठीक है, तो वो वाला अगर केस है जानवरों वाला, फिर तो कोई मतलब नहीं है इंसान होने का। समझ में आ रही चीज़ मैं क्या बोलना चाहता हूँ? तो वो चीज़ यहाँ पे है, उसी बात को इसने बोला जीत तभी होगी जब आप टफ डिसीजंस लोगे, रिस्क लोगे लाइफ के अंदर। समझे? अब रिस्क मत ले लेना, <laughs> एक बार जॉब ले लेना। अब जॉब जरूरी है क्योंकि सर्वाइवल भी तो जरूरी है ना, सर्वाइवल के लिए जॉब जरूरी है। जॉब के साथ में आप कुछ भी करो, अपना टाइम निकाल कर आप जो क्रिएटिविटी आप लोगों के अंदर है वो सामने अपने टैलेंट को सामने लेकर आओ, जॉब के साथ लेकर जाओ, क्योंकि जॉब जरूरी है, सिक्योरिटी भी चाहिए ना, एक बेस भी तो चाहिए, क्योंकि बिना सिक्योरिटी बिना पैसे के तो आप वैसे भी कुछ नहीं कर सकते, सर्वाइवल ही नहीं होगा तो आप करोगे क्या? टैलेंट कितना ही हो आप लोगों के अंदर, बड़े बड़े टैलेंट खत्म हो जाते हैं जब तक उनका बेस ना मिले। तो बेस की फॉर्म में जॉब करो, साथ में अपना टैलेंट दिखाओ। समझ में आ रही है चीज़? तो ये चीज़ यहाँ पे। तो सबसे पहला टारगेट आपकी जॉब है, उसके बाद में जब आपकी जॉब लग जाए तब बताना मुझे कि सर मेरा टैलेंट ये है, मैं क्या करूँ, तो मैं आपको गाइड कर दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि आपका ये टैलेंट है तो आपको कैसे स्टार्टिंग करनी है, किस तरीके से आगे बढ़ना है, वो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उससे पहले एक बार आप जॉब में सेलेक्ट हो जाओ, सबसे पहला टारगेट यही है। आज से मत पूछने लग जाना, जॉब जब आपकी आ जाए उसके बाद में आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, फिर पूछ लेना कि सर अब हमें लाइफ में क्या करना है, किस तरीके से हमें स्टेप्स लेने हैं, मैं आपको गाइड कर दूँ, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ रही चीज़? तो इस तरीके से आपको वोकेब करनी है, इस तरीके से याद कोलिशन आप कर सकते हो। जैसे मान लीजिए लड़ाई वगैरह हो जाती है तो वहाँ पे कोलिशन, फ्रेंड्स के बीच में कोलिशन होता है, गठबंधन बनता है, ठीक है। घर पे लड़ाई होती है, मम्मी पापा की लड़ाई होती है तो कुछ पापा के फेवर में होते हैं, कुछ मम्मी के फेवर में होते हैं, ठीक है। तो वो भी क्या है, कोलिशन ही है, ठीक है। पापा का अलग है, मम्मी का अलग कोलिशन है, ठीक है। लड़ाई उनकी होती है, अपने फेवर में आते हैं, जो पापा के फेवर में आते हैं उसके मम्मी की तरफ से पड़ती है, ठीक है, और जो मम्मी के फेवर में वो उसके पापा की तरफ से पड़ती है। मतलब कुल मिलाकर बात क्या है, पढ़ने तो अपनी है, मतलब लड़ाई उन दोनों की और पिटाई अपनी, उनकी लड़ाई और अपनी पिटाई, होना तो यही है, लेकिन कोलिशन वही है, ठीक है। समझ में आ रही है चीज़? तो इसलिए क्या रहो आप इंडिया की तरह क्या रहो, नॉन अलाइनमेंट में रहो, गुट निरपेक्ष रहो, तटस्थ रहो, मतलब कि हमें हमें नहीं पता, हम दोनों ही साइड में नहीं हैं, हम क्या हैं, न्यूट्रल हैं, उदासीन हैं, हम दोनों के लिए समान हैं, हम सबके साथ मित्रता के साथ रहना चाहते हैं, तो आपकी कम से कम पिटाई तो नहीं होगी ना। तो वो वाला केस है जैसे इंडिया ने, इंडिया अपना है क्या, गुट निरपेक्षता को निभाता है उस तरीके से। तो ये आपका कोलिशन बिल्कुल अच्छे से याद हो जाएगा, इस तरीके से आप यूज़ करोगे। क्लियर आप लोगों के समझ में आया? तो इस तरीके से आपको वोकेब करनी है, जो प्रीवियस जितनी वोकेब है उनको आप साथ साथ क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।
इस आधे भरे बोरे को उठाना आपके लिए अधिक कठिन नहीं होगा, परंतु जैसे जैसे इस बोरे का भार बढ़ता जाएगा, इसे उठाना भी आपके लिए कठिन होता जाएगा। और ऐसे में यदि इसे उठाने के लिए आपने किसी की सहायता नहीं ली तो आप या तो इसके बोझ तले दब जाएंगे या चोटिल हो जाएंगे। और यदि दोनों में से कुछ भी नहीं हुआ तो भी आपकी आगे बढ़ने की गति मंद पड़ जाएगी। श्रेष्ठ नेतृत्व वही कर सकता है जिसे इस बात का भली भांति बोध हो कि कर्तव्य का कितना भार उसे स्वयं उठाना है और कितना भार शेष सभी में वितरित करना है। स्मरण रहे, कार्यों और कर्तव्यों का उचित विभाजन और वितरण ही एक श्रेष्ठ और उत्कृष्ट नेतृत्वकर्ता की पहचान होती है। और यदि आप में ये गुण विद्यमान नहीं है तो आप अपने लक्ष्य तक कभी नहीं पहुंच पाएंगे। नीतियां मेरी, नियति आपकी।